ओम शांति। संगम युग पर ऊंचे से ऊंचा श्रेष्ठ बेहद का बाप आकर हम बच्चों को अपना मददगार बनाते हैं। हम सारे विश्व को योगदान देते हैं और हमारा योगदान है शिव बाबा को याद कर सारी सृष्टि का बेड़ा पार करना, स्वयं पावन बन सारी सृष्टि को पावन बनाना। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 31 जुलाई 2023 के मधुर महावाक्यों को। कौन सा पाठ पक्का करना है? एक बाप दूसरा न कोई। हमें कौन सा निश्चय होना चाहिए? हमने बाप की गोद ली है तो सेकंड में जीवन मुक्ति मिलती है। विश्व के लिए योगदान क्या है? शिव बाबा को याद करना। कौन सी बात सिद्ध कर बतानी है? पतित पावन शिव है। कौन सा मंत्र याद रखना है? ईश्वरीय गोद से हम शांति धाम सुखधाम जाते हैं, आसुरी गोद से दुखधाम जाते हैं। वरदानी मूर्त कौन बनते हैं? जो बाप समान और समीप रहते हैं। किन बच्चों की संभाल अंत में बाप दादा करते हैं? जो बाप के पूरे पूरे मददगार हैं, जो बहुत समय से कांटों को फूल बनाने की सर्विस में तत्पर हैं। अंत में मददगार बच्चे बाबा द्वारा कैसे बहलेंगे? बहुत खुशी में रहेंगे, बहुत सीन सीनरियां देखेंगे, बहुत साक्षात्कार होते रहेंगे, दुख के समय बहुत सुख देखेंगे। निश्चय होने के बाद बच्चों का क्या कर्तव्य है? प्रजा बनाना, अपना वारिस भी बनाना, माता पिता के सम्मुख आना, सर्विस कर आप समान बनाना। Aaj ki Murli के अनुसार शिव बाबा की महिमा इस प्रकार है। दाता, क्रिएटर, खिवैया, एवर पूज्य, सबसे श्रेष्ठ, सबसे मीठा, सबसे प्यारा, सच्चा प्रीतम, गॉडफादर, सबसे ऊंचा, त्रिकालदर्शी, पतित पावन, बेहद का बाप। क्या होने से क्या होता है? बच्चा बनने से वर्षा मिलता, बाप का बनने से राज्य भाग्य मिलता, वारिस बनने से वर्षा देने वाले की मदद मिलती, बाप से न मिलने और मर जाने से वर्षा नहीं मिलता, बहुत दुख होने से बहुत प्रीतमाएं प्रीतम को याद करती, बाप को याद करने से एक सेकंड में सुख का वर्षा मिलता, प्रीतम मिल जाने से प्रीतमाएं आधा कल्प याद करने से छूट जाती, अपने को प्रीतमा समझने से भी बच्चा समझने से वर्षे की टेस्ट आती, याद की तीव्र दौड़ी लगाने से बाप के गले का हार विजयी मणका बनते।
किसको क्या कहा जाता है? शिव को बाबा, प्यार करने वाले को प्रीतम, परमपिता परमात्मा को राम, शिव बाबा को प्रीतम और बाप, परमपिता परमात्मा को खिवैया, बाप समान बनने वाले को वरदानी मूरत। हम कौन हैं और हमें क्या बनना है? हम हैं स्वदर्शन चक्रधारी, शिव बाबा के बच्चे, ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ, सच्ची सच्ची प्रीतमाएं। और क्या बनना है? बाप समान वरदानी मूरत, विजयी मणका, बाप के गले का हार। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हमें इस बात को सदा स्मृति में रखना है कि अब हमारा चौरासी जन्मों का पाठ पूरा हो गया है। अब हम आत्माओं को वापस अपने घर जाना है, जिसके लिए आवश्यक है इस बात को स्मृति में रखना कि हम एक्टर्स हैं और हर एक के पार्ट को हमें साक्षी होकर देखना है और शिव बाबा को याद करना है। ओम शांति।